हाई गाई नमस्कार वेलकम है आप सबों का मेरी सो और्गेनिक गर्ण गर्ण चैनल पर जिसे आप देखरें अपना प्यारा चैनल यूटूब चैनल रफेरेंट्स आज हम बात करने वाले होममेड पेस्टीशाइट की किस तरह से आप अपने घर पे बिल्कुल और्गेनिक मे माता में युक्त स्टाइक का फी टेजी स्टी है और बहुत सैसे कीछे जो हमारे फ्रूट्स जो वेजटेवल है उसको को छेद करके उस फल के अंदर में जाकर के कि बहुत जनम कि जो कि कुछ समय बाद हमारे फूट्स गल्ण सुरू हो जाता है तो ऐसे में हमें में बहुत से केमिकल खाद यूज करनी होती है तो आज हम आपके बीच एक ऐसी पेस्टिसाइट लेकर आया है जो कि मैं यह पेस्टिसाइट मैंने खूद अपने गार्डन पे एक्सप्रिमेंट करके देखा तो बहुत अच्छा मुझे रिजल मिला तो मैं सोचा क्यों ना अपने फ्रेंट्स के साथ मैं यह और्गिनिक पेस्टिसाइट आपके साथ सेयर कर दूँ ताकि आप भी इसके आप फाइदा ले सके यह बिल्कुल और गयनिक होगी जो जो कि जो कि आपको आसानी से अपने घर पर जुटा सकतेहंँ आप इसे अपने घर पर आसानी से अपको मिल जाएगी प्रेंट्स कफे modest आप कि इसे हम अपने फ्रूट्स के यसकी निफ के ऊपर बन जाती पती की ऊपर जեյन जाता है जिसे की कोई भी कीड65 कि तो उसे खाने में उसे दिक्कत होती है तो एसे में हमेरे फ्लांस की एसे में हमेरे फ्लांस का हेल्थ अच्छा होता है और किसी तरह का बीमारी का अटेक नहीं हो पाता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके लिए हमें जो इसके लिए जो भी हमें सामेगरी लेनी है चलिए आपको एक बार फिर से में हम और आप मिलकर देख लेंगे तो इसके लिए हमें एक देशी मिर्च लेनी होगी जो की काफी कड़ी होगी यह आपको देखने में काफी ऐसे लग रहे होगी कि यह काफी कड़ी होगी तो देशी मिर्चिले नहीं है जो की ज्यादा जाल हो नमबर दो पर बात करें तो गार्लिक जो की लसुन है यह एक तरह के एंटी फैंगल एंटी वेक्ट्रियल है इसकी भी काफी अच्छी हमारे प्रिस्टी साइड में काम करेंगी और इसके लिए हमें एक नीमू की जरूत पड़ेगी और इसे भी आप जानते होंगे केंडनर इसे बोलते हैं कनर यह काफी जहरेली होती है इससे हमें बहुत आने में उसे दिक्कत हो सकती है इसके लिए हमें से एक चोटी सी मात्रा लेनी होगी और जो पांचबन नमर में आएगी इसे आप बहुत आसानी से आप जानते होंगे जिसे आप एलवरा के नाम से जानते यह काफी एंटी फंगल एंटी बैक्ट्रियल है जो कि इसकी सलाइ इसे हम बनाएंगे तो यह काफी अधिक स्कती साली पावरफूल होगी जो हमारे प्लांट्स पर प्रक्षिरगाव करेंगे तो पत्ती काफी कड़िवी हो जाएगी जब हमारे कीट अटेक करेंगे तो उसकी पतिया खाने में उसे दिक्कत हो सकती है दोस्तों ये फेस्टिसाइड मैंने खूल अपने प्लांट पर अपने गार्डन पर एक्सप्रिमेंट किया हूं पहुत हद तक ले कीट का सर कम हुआ है बहुत हद तक बीमारी का रोक इससे हो चुका है तो हम तो चलिए जल् यंगर सूट है इसको भी हम इस तरह से तोड़ सकते हैं इस पर हमारे काफी काम आएगी इस तरह से नाजुकांग जो होगी उपर के इस तरह से हमें से तोड़नी है और इसकी सारी पतिया हमें रिमूब करके तोड़ लेनी है कुछ इस तरह से हमें इस तरह से पूरी पतिया तोड़ेंगे तो फ्रेंस आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमें तोड़नी होगी उपर की यंगर सूट भी लेनी है और कुछ लेने हैं कुछ इस तरह से तोड़ लेंगे और एक अब इस तरह की होपली पर हमें इसे डालनी है और उस पर हलकी हलकी कूटनी है ताकि इसकी कि अंदर की जो रीकवीड होगी होगी कुछ के इसके बाद से वर्तना होगी साफ पानी लगबग 3डरłości की यह मिंक्सर बनेगी यह यह लीकवीद के मात्रा project लिटर पान के मात्रा बना रहे हैं बहुत मंतरा कुछंस कोटेंगे और कूट करके हम इस तरह से पानी में से तरह से पानी में डिजॉल करते जाएंगे इसी तरह सभी पतिया को कूटले और ठाज से मात्रा कंनर क्यों तो कुछ इस तरह से कंणर की इस तरह डालना है तो थोड़ी सवधानी रखने क्योंकि छरीली चीज्ज है जब इससे हम बनाएंगे तो फिर साबुन से अच्छी तरह से दोनी होगी और इसे स्वधानी पूरवा कभी आपको यूज करनी है जब यह बन जाएगी तो बिल्कुल इजी हो जाएगी इसे हम आच्छी तरह से छिरकाव कर सकते हैं तो दोस्तों आप बार यह से आग पे चड़ाने की यह तीन लिटर की पानी की मातरा थी अब इसे आग पे हम चड़ाएंगे लगबग इसको उबालना है लगबग 1.5 घंटा जब यह तीन लिटर पानी लगबग 1.5 लिटर की मातरा बन जाएगी तब इसे हमें उतारनी है तब यह हमारी लिक्विट तैयार हो जाएगी तब इसकी एक मिक्सब हम बनाएंगे उस पर मिलाएंगे तो चलिए अभी बारी है आग चड़ाने की उपर एवन की आग पे से चलिए हम अभी चड़ा लेंगे और इसे उबाल लेंगे फ्रेंट्स आग जो होगी वह काफी हलकी होनी चाहिए यह हलकी आँच में पकनी चाहिए धीरे-धीरे बिल्कुल यह पकेगी तभी इसके अंदर से जो लिक्विर होगी अच तब तक बनााएंगे जैंगी हमे कंटी से फृट बनाइंगे चलिए घ्विए चलिए लिक्विर्य बनानी ऑग चलिए इसे हम तक्यार करते हैं अगे तो इससे पहले हाम पहले अच्छी तरह से साबुन से हान दो लेंगे क्योंकि कंडर कभी यूज कि chief होती है चली हम साबुन से पहले हां अप्योब कर दो ह Swiss बनाएंगे गार्लिक और मिर्च की आगार्लिक आपको चील लेनी हो गें कुछ इस तरह से आपको गार्लिक एक पूरी गार्लिक लेनी है जो की इस तरह से छील लेनी है बिल्कुल इसकी छील के निकाल लेनी है और इस तरह से ओकली पे डालनी है और मिर्च की भी हमें इस तरह से जो उपर की डंडल होती है इसे रिमूब करनी होगी कुछ इस तरह से रिमूब करना है और इस तरह से हमें उखली पे डाल करके इसकी एक पेस्ट हम बनाएंगे तो चलिए तयार है आप इसकी हम एक पेस्ट बनाएंगे इस तरह से इसकी अच्छी तरह से हमको कूट के इसकी पेस्ट बनानी होगी तो दोस्तों देख सकते हैं कुछ इस तरह से इसकी हमें पेस्ट बनानी होगी इसकी मातरा आप अगर अधिक भी कुछ डाल दे तो इसकी प्लांट पर नुकसान नहीं होगी क्योंकि ये बिल्कुल और्गेनिक होगी तो कुछ इस तरह से तयार है हमारी पेस्ट चलिए आप इ किसमे होती है उस पे एक लेइट बना दिए इसकी इस प्यस्ट की जब हमारे कोई भी किट या पेस्ट का अटक होगा तो उसकी पत्ती खाने पर जब प्लांट करेंगे तो उसका लीप जो है उसे लिज में इस तरह सकते हैं कुछ इस तरह से इस पर लिविएध में आप दे इस तरह से इसकी liquid हमें इस पर mix up करना है और फिर से इसे कुछलने होगी जब इसकी उपर के वह हम एक layer काटेंगे तो इसके अंदर से हमें इसकी एलिवरा के जो gel होती है निकलना start हो जाएगी हमें थोड़ी दिक्कत हो रही है क्योंकि एक हांसे करना एक आदमी के लिए थोड़ी complicated हो सकती है इस तरह से पूरी जेल को हमें निकानने होगी यह जेल हमारे लिप्स पे एक layer बनाएगी जो कि एक सुरुक्षा कवज की जैसे हमें अपनी plants के उपर यह बना देगी आप तो फ्रेंड चलिए यह इसके लिए इतनी enough होगी अब इसे भी ऐख हम एक बार खुचलेंगे और इसकी तूरी से अच्छी से पेस्ट बनाएंगे तो चलिए फ्रेंड यह हमारी पेस्ट तीयार हो चुकी है अब इसे हमें बारी है पानी डालने की इस तरह से हमें पान जगर पर रखनी होगी जैसे जैसे की सेडी एरिया पर लगबग इसे हमें 24 गंटा छोड़ देनी है उसके बाद जब वह हमारी पानी पूरी डेड़ लिटर की इवन की जो तीन लिटर के पानी मैंने जो बॉयल करने उस पर जो मैंने डाला था वह लगबग आप डेड़ गंटे में हमारी तैयार हो जेगी तब जाके फिर इसके आगे हम सुरू करेंगे तो चलिए मिलते हैं 24 गंटे के बाद कुछ इस तरह से हमें उबार ले होगी हलकी आँच पे इसे धीरे-धीरे पकाना है तब ही जाकि इसकी अंदर के जो हमारी जो भी लिक्वीड होगी इस अब इस पर हम पूरी मिक्स अब करेंगे तो चलिए से ठंडी हो चुकी है चलिए अब इसे हम एक छनी के मदशे से छान लेंगे और इसकी पत्ते अलग हो जाएगी जिससे हमारी एक अच्छी लिक्वीड हमें मिल जाएगी इसके लिए हमें एक भरतन चाहिए होगी आप इ हमारी तयार है जैसे देख सकते हाँ गाड़ा लीखवीड यह हमारी तयार ही डार्क ग्रीन हो चुकी है अब इसकी जो हमने पेस्ट बनाए थी जो ऑलिवेरा और लसून की थी और जो भी मिर्च की थी अब उसका आप जाब पारी है उस प्रेस्त की जैसे देख सकते हैं । ताव बरीविद थी हमारी तैयार है अब इसे हम से भी हमें छान कर भी इन पर बन जाएगक पिकना सके मिला चुके हम भी तैयार हैं हमारी कितना नासक अब इस पेस्ट को हम इस पे दोनों मिला चुके हैं अब यह विल्गुल तयार है तो फ्रेंड्स यह हमारी लिक्विर काफ़ाव तयार हो चुकी है अब इसे हमें जरूरत है बोतल में स्टोर करने कि इस तरह से बोतल पर आप स्टोर करके से रख सकते हैं लगवग दो म बैटकर वहाँ पर वह उंडा देना चलू करती है और बहुत ही जल्दी उस अंडे से रिल्या निकलती है जो कि हमारे पतियों को भी नुक्सान करता है और फ्रूट्स को भी नुक्सान करती है तो यह लिक्विर हमें अपने प्लांस पर शिर्काव करने से फ्लावर की करें यह फायदा होगी यह बिल्कुल और गेनिक है यह प्लांट सबहने हैं कि हमारी फ्लांट को यह नुक्सान नहीं करे गी उसकी यह अँठी पर दोल दोस्तों यह का हमारी स्प्रेश बोतल अर्दchnोर्ग सब्सक्राइब साफ पानी भरेंगे सद्व पानी है घारा पानी हमें यूज नहीं करना है जो जो मात्रा होती है व्युक्तितो यह हम आसे तरह से करेगी दोस्के देनождmas है दो लिटर पानी में यह लिक्ए हमें 200mm ह dafür से हमें यूज करनी है तो चैले हमें 200mm इस पर ले लेंगे है अब इस पर बोटल पर हम डालेंगे जो कि आप देख सकते हैं किए यह बिल्कुल तौ with TV को तो यह फो चुकी थोड़ी सी पानी हमें कम करने होगी कुछ इस तरह से हमें यह लिक्वीड डालनी है आप देख सकते हैं यह बिल्कुल डार्क ग्रीन हो चुकी है दो सो एमल काफी होगी है तो दोस्तों सह से अब हमने चाहिए होगी स्वास या सैंफु जो की पानी में मिलाने होगी यह से स्टाइस के पतियाँ पर कम सम्पूं, जब लोटेशागी यह तो यह दवाई से चीटा और से पतियाँ को से खाणे तुकड़ा लेना है और दो लिटर पानी में हमें इसे मिलानी होगी कुछ इस तरह से दोस्तों यह फाइनल हो चुकी है जब भी आप दो लिटर की लिक्विर बनाएंगे तो यह तब आप उस पर एक डिस्वास या एक छोटी सी निमू की टुकड़ा आपको डालना हो डालने पड़ेगी क्योंकि यह जो सैंपू है हमारी पत्या पर एक लेर बनेगी बहुत देर तक तो चलिए अब यह तयार है हमारे स्प्रे बोतल पर अब इसे हमें थोड़ी मिलानी होगी कुछ इस तरह से दोस्तों यह लिक्विड काफी पावर्फूल है यह मैंने अपने गार्डन पर एक्स्प्रिमेंट किया है और बहुत हद तक हम चीटिया पर काबू पाए हैं और बहुत से कीट है जैसे वाइट फ्लाय हो और एफिट्स है इन कीटों को इस पर एक अच्छा असर देखने को हमें मिला है तो आप भी चाहते चाहेंगे तो इस लिक्वीड को अपने घर पर आसान से बना सकते हैं और इस सारी फ्लावर है आप सारी प्लांट पर इसकी आप इस पर सकते हैं तो और एक इंपर्टेंट बात जो हमने चिरोता का इस्तमाल किया था अगर आपके पास चिरो जगहां पर आप नीम की पत्ती यूज कर सकते हैं तो चलिए आप इसे हम छिड़काव करेंगे तो इस तरह से पूरे प्लांट पर हम भींगो देंगे बहुत हथ तक पर आप देखेंगे तो आपको एक अच्छी रिजल्ट मिलेगी बहुत से चीट या है बहुत से चोड़ पर आप इसे अपलाई कर सकते हैं अगर आप इस तरह से अपने घर पर मीच लगाएं तो यह मेंच के लिए काफी अच्छी होगी जो वाइड प्लाई का टेक होता है मेंच पर सफेद मख्या का अटक बहुत तेजी से होती तो यह इस पर काफी एफ्यक्टिव होगी काफी लबदायक होगी इस तरह से हमें प्लांच को पूरी भीगो देना है और सब्ता में आप एक बार इसे इस्प्रे कर सकते हैं यह केमिकल खाने बिल्कुल और गैनिक है हमारी प्लांच के हैल पर इसका बुरा सर नहीं पड़ेगा तो चलिए दोस्तों उमीद करेंगे यह आपको पसंद आए होगी पसंद आए तो जरूर से हमारी वीडियो को लाइक शेयर करें और दोस्तों के साथ भी सेयर कर सके ताकि हर लोग इस प्रे से बना सकते हैं अपने घर पर वह इस्तिमाल कर सकते हैं तो दोस्तों इससे पहले अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्स बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइ झाल झाल